Hello and welcome back again to the Miracle Hub आज फिर से हम diabetes के बारे में ही बात करने वाले हैं आज मैं आप लोग के साथ कुछ और ऐसी चीजें शेयर करने वाली हूँ ऐसी वेजिटेबल शेयर करने वाली हूँ जो आप diabetes में ले सकते हैं हम अक्सर diabetes को जो है blood sugar के problem के साथ relate करते हैं हैं कि blood sugar का problem और diabetes एक ही चीज है बत ऐसा नहीं है इससे कहीं ज्यादा effect पड़ा diabetes की वज़े से होता है type 2 diabetes को आप connect कर सकते हैं insulin resistance के साथ जो अगें फिर associate होता है fatty liver की problem के साथ heart disease के साथ abnormal cholesterol levels के साथ high blood pressure and बहुत times ये कुछ एक तरह के cancer के साथ भी relate किया जा सकता है associate किया जा सकता है so जब हम कुछ खाने के बारे में सोच रहे हैं जो कि हमें diabetes की diet के लिए plan करना है हमें ये भी सोचना जरूरी है कि क्या वो हमारी heart की problems को तो नहीं बढ़ा रहा है हमें अपने heart disease को prevent करना है cancer prevention के लिए भी खाना है जब हम diabetes की diet को plan कर रहे है different जो हमारी vegetables होती है और ये different तरह के nutrients होते है different type के fibers होते है and ये सभी जो है वो diabetes management के साथ-साथ हमारी overall health को manage करने के लिए भी बहुत ही ज़ादा अच्छे होते है so now let's talk about the healthier and low carbs vegetables जिनमें की हम लोगों को carbs कम बलेंगे fiber जादा मिलेगा सबसे पहना option हमारा है carrot याने की गाजर fiber होता है इस non-starchy vegetables में जो help करता है feel करने में कि हमारा भी तक stomach full है और हम दुबारा हमें भूख नहीं लगते हैं बार-बार नहीं खाने की वज़े से sugar show up होने के chances हैं वो बहुत कम हो जाते हैं carrot में बहुत अच्छी capability होती है इसमें fiber बहुत जादा होता है और vitamin A बहुत अच्छा होता है इसमें rich in vitamin A होती है जिसकी विज़े से कि ये immunity और हमारे eyes को भी बहुत जादा अच्छा रगती है तब immunity अगर आपकी बाची नहीं है तो आपको carrot को अपनी डाइट में इंक्लूड जरूर करना चाहिए ना नेक्स आप्छिन इस ब्रॉक्ली ब्रॉक्ली जो है वो क्रूसी फेरस फेमिली की एक मेंबर है और ये packed होती है बहुत सारे fiber के साथ है nutrients के तरफ जुकीनी जुकीनी is high in carotenoids compound एक ऐसा होता है carotenoids जो कि आपकी heart की health को बना के रखेगा और आपको कुछे cancels के against protect भी करेगा लो होती है calories में और fiber बहुत जादा होता है जुकीनी में now talking about the cabbage cabbage याने की जिसको हम बंद गो भी या भी पता गो भी भी कहते है it is high in vitamin C इसमें vitamin C बहुत जादा होता है and ये आपकी heart health है उसको positively effect करता है because it is rich in vitamin C और इसमें बहुत ही अच्छा fiber भी होता है ये rich source होता है fiber का next option is spinec spinec याने के पालक full of nutrients है ये and calories में बहुत जादा लो होती है rich in iron है इसे लिए आपकी healthy blood flow के लिए बहुत जादा अच्छा मायना जाता है अगर hemoglobin की problem है and साथ में आप ड़ीटिक है आप spinec को पीड़ाइट में बिना कुछ सोचे इंकलूट कर सकते हैं moving on to the next one tomatoes tomatoes tomato lycopene बहुत जादा होता है इन में ये एक ऐसा compound है जिसको link किया जाता है lower risk of her disease के साथ और कुछ कैंसर को भी ये prevent करने में helpful रहता है cucumber याने के खीरा ककड़ी खीरा जिसे आप कहते हैं high water vegetable है जिसके विजह से कि आप hydrated रहते हैं and आपको बहुत समय तक भूख नहीं लगती है आपको लगता है कि आपका stomach अभी तक भरा हुआ है आपको भूख फील नहीं होती है lettuce जो है वो different types की होती है और different types की lettuce में different different types के nutrients होते हैं और ये सभी के सभी हाई होते हैं fiber में and water में अगर आप intake कर रहे हैं red leaf lettuce का तो इसमें daily recommended amount होता है ना मारा vitamin K का उससे भी जादा amount में provide कर सकता है ये आपको vitamin K अगर आप red leaf lettuce को ले रहे हैं और ये जो vitamin K है ये blood clotting के लिए जादा अच्छा है बोन की health को आपके बना के रखने के लिए बहुत ही जादा अच्छा है in general अगर हम बात करते हैं तो जो starchy vegetables होती है वो लो होती है carbohydrates में और calories में and starchy vegetables जो है उनमें ये सारी चीज़े हाई होती है और साथ के साथ जितनी भी मैंने आपको ये vegetables बताई fiber content इनक कि एक level पे एक जगह पे बनाए रखने में बहुत सब्सक्राइब करता है absorption जो है बाकी के carbs की उनको भी ये कम करता है मानने जिए अगर आप कोई carbs वाली कोई चीज खा रहे हैं और साथ में आप ये वाली vegetables का रहे हैं तो carbs का absorption होगा उस चीज का मानने जिए आप गेहू का आ ही होगा सो फ्रेंज ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें अगें मैंने आप लोगों को बताए कि डाइबिटीज में किस सरह से आप ये मैंने आप लोगों के साथ आठ डिफेंट जो वेजिटेबल्स है वो शेर की हैं आप इनको अपने डाइप में इंक्लूड कर सकते हैं अगर आपके चान पहण ने किसी को भी डाइबिटीज है और वो इन सारी चीजों को ढूड रहे हैं कि उन्हें क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए तो आप मेरी कोई भी डाइबिटीज से रिलेटिर एक वीडियो उनके साथ शेर कर सकते हैं और बाकी सारी जितनी बाइक जरूर कीजेगा, शेर कीजेगा, और अलसो, don't forget to subscribe to Miracle Hub. Thank you all for watching this video, take care, bye-bye, stay strong, stay healthy, stay safe.